नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सैनिक स्कूल गोलपारा में निकली भर्ती के बारे में। तो दोस्तों वीडियो को छोड़कर कहीं मत जाइएगा, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों ये फाइनल ये जो नोटिफिकेशंस का सेक्शन आ रहा है, यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर जो है इस वैकेंसीज की डिटेल दी जा रही है, लेकिन अभी के अभी वो निकल गया है। तो इसलिए दोस्तों मैंने यहाँ पर क्या किया है कि ये जो notification है इसको डाउनलोड करके रखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि कौन-कौन से पोस्ट पर भर्ती है, यहाँ पर पूरी जानकारी आपको देने वाले हैं। तो जनरल एम्प्लॉय की दोस्तों यहाँ पर छः पोस्ट हैं, जनरल के लिए पाँच, ओबीसी के लिए एक। इसके लिए आपको अप्लाई करने के लिए क्लास टेंथ पास होना ज़रूरी है और आपकी एज इक्कीस साल से पचास साल के बीच में होना आवश्यक है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों लैब असिस्टेंट, लैब असिस्टेंट की जो भर्ती है इसमें आपको तीन पोस्ट हैं, जनरल एक, ओबीसी एक, एससी एक। इसके लिए आपको ten plus two in science stream में पास होना ज़रूरी है और आपको हिंदी और इंग्लिश में कम्युनिकेशन करना भी आता होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों है आपका जो एज लिमिट है वो इक्कीस साल से लेकर पचास साल के बीच में है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों वार्ड बॉय, नेक्स्ट है वार्ड बॉय। तो वार्ड बॉय के यहाँ पर दोस्तों तीन वैकेंसी हैं और दो जनरल की एक ओबीसी की वैकेंसी है। यहाँ पर आपके लिए टेन प्लस टू पास होना चाहिए, इक्कीस से पचास साल आपकी यहाँ पर एज लिमिट होनी अनिवार्य है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर मेट्रन की जो वैकेंसीज हैं ये दो वैकेंसीज हैं, दोनों की दोनों जनरल के लिए हैं और टेन प्लस टू पास होना चाहिए। आपकी जो एज लिमिट है दोस्तों वो सेम इक्कीस साल से पचास साल होनी चाहिए और यहाँ पर आपकी जो एज काउंट होगी वो एक अक्टूबर दो हज़ार बीस के लिए की जाएगी, ठीक है। उसके बाद दोस्तों है बैंड मास्टर। तो बैंड मास्टर की पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके लिए एक वैकेंसी है और वो है जनरल के लिए, ठीक है। इसके लिए भी आपको जो एज लिमिट है वो इक्कीस साल से पचास साल के बीच में होना चाहिए और आपकी जो पेमेंट होगी दोस्तों वो इक्कीस हज़ार रुपये होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद में है दोस्तों टीचर की वैकेंसी यहाँ पे, तो आर्ट एंड क्राफ्ट टीचर की वैकेंसीज निकली हुई है, यहाँ पर एक वैकेंसी है जनरल के लिए है ये, और graduate degree in any arts and craft, ठीक है। ग्रेजुएट डिग्री आपके पास में होनी चाहिए तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और आपकी एज लिमिट इसमें होनी चाहिए दोस्तों इक्कीस साल से पैंतीस साल के बीच में, और आपकी जो एज लिमिट काउंट होगी वो एक अक्टूबर दो हज़ार बीस के लिए होगी।
उसके बाद में स्कूल काउंसलर और टीजीटी इन आसामी, ठीक है। अगर आप इन पोस्ट के लिए भी भर्ती देखना चाहते हैं तो आपके लिए ये notification जो है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपके लिए एक बात मैं बता दूं कि आप देख सकते हैं सैनिक स्कूल गोलपारा आसाम। सबसे पहले मैं आपके लिए वो लिंक दिखा देता हूं जहां पर ये लिखा हुआ आ रहा है दोस्तों। और बिल्कुल हमारे चैनल पर एक सीधी सादी बात होती है, हम कोई भी चीज़ छुपाते नहीं हैं दोस्तों। मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ये जो वैकेंसीज हैं, मैंने जैसा कि आपको बताया था कि ये जो सैनिक स्कूल गोलपारा आसाम में भर्ती निकली हुई है, ये कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे भर्ती है, ठीक है। आप देख सकते हैं दोस्तों vacancy for the various contractual post, click here. तो यहीं से मैंने क्लिक करके ये डाउनलोड नोटिस को डाउनलोड किया हुआ है। और ये जो वैकेंसी हैं दोस्तों ये प्योरली कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं following vacancies are available at Sainik school Goalpara purely on contractual basis, ठीक है। तो आपका ये है जो दोस्तों कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस के लिए बेसिस पे ये वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो अगर आप जॉब की तलाश में हैं और आपके लिए एक्सपीरियंस की भी ज़रूरत है, जैसे आप सभी को पता है कि आजकल जो भी वैकेंसीज निकलती हैं उनमें एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जरूर मांगा जाता है, तो आपके लिए ये जॉब बहुत ही अच्छी है दोस्तों। सिलेक्शन प्रोसेस आपका होगा रिटन एग्जाम, इंटरव्यू और स्किल टेस्ट, ठीक है। आप जिस भी ट्रेड के लिए आप इसमें अप्लाई करने वाले हैं उस ट्रेड के लिए आपको अप्लाई करने के लिए आपका रिटन टेस्ट होगा, इंटरव्यू होगा और आपका स्किल टेस्ट होगा, ठीक है। तो ये आपका सिलेक्शन प्रोसेस हो गया। उसके बाद में दोस्तों receipt of application within 14 days of publication of this advertisement will not be responsible for postal delay, ठीक है। तो आपकी जो एप्लीकेशंस हैं दोस्तों वो आप ये जो वैकेंसीज हैं इसकी डिटेल दोस्तों एडवर्टाइजमेंट न्यूज़पेपर में अभी जल्दी ही आई थी एक दो दिन पहले, और पिछले वीक का जो एडवर्टाइजमेंट था शायद 27 तारीख से, तो अभी आपके पास में 14 दिन का टाइम है, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ये जो भर्ती है दोस्तों ये ऑल इंडिया के लिए है, आप इंडिया के किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों कुछ इसका तरीका दिया गया है कि आपके लिए कैसे इस पोस्ट के लिए मतलब अप्लाई करना है। सबसे पहले तो आपको पाँच सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट बना के इसमें भेजना पड़ेगा जो कि नॉन रिफंडेबल होगा दोस्तों, ठीक है। और in favour of principal Sainik school Goalpara, ठीक है, payable at State Bank of India Morni, ठीक है। ये होगा दोस्तों आपका पूरा नोटिस, मैंने आपको पढ़ के बता दिया है। अभी इसमें कुछ नहीं है। यहाँ पर दोस्तों ये एप्लीकेशन फॉर्म का फॉर्मेट दिया गया है, सैनिक स्कूल गोलपारा आसाम, ठीक है। तो application for the post of, आपको यहाँ अपने पोस्ट का नाम लिखना होगा। जैसे आप जनरल एम्प्लॉय के लिए अगर आप एप्लीकेशन फिलअप करना चाहते हैं तो यहाँ पर दोस्तों हो जाएगा आपका application for the post of general employee, यहाँ आपका नाम हो जाएगा, यहाँ फादर नेम, यहाँ डेट ऑफ बर्थ हो जाएगी। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर एज हो जाएगी आपकी एक अक्टूबर 2021 के लिए कितने साल हो रही है।
जैसा कि आपको पता है टीचर आर्ट एंड क्राफ्ट को छोड़कर दोस्तों सभी में इक्कीस साल से पच्चीस साल तक आपकी एज लिमिट ली जा रही है। और टीचर आर्ट एंड क्राफ्ट के लिए आपकी जो एज लिमिट है दोस्तों वो जैसे कि मैंने आपको बताया इक्कीस साल से पैंतीस साल के बीच में है। और आपकी जो एज लिमिट काउंट होगी दोस्तों वो एक अक्टूबर दो हज़ार बीस के लिए की जाएगी। उसके बाद में यहाँ पर आपको अपना correspondence address with contact number and email ID के साथ में डाल देना है, जिससे आपके कोई भी पत्राचार की अगर ज़रूरत पड़े तो आपसे हो सके। तो यहाँ पर करेक्ट अपना करस्पॉन्डेंस एड्रेस डाल देना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर अपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन की डिटेल दे देनी है कि आप जैसे टेंथ, डिप्लोमा, ट्वेल्थ, ग्रेजुएट जो भी आपने किया है, कौन सी यूनिवर्सिटी से किया है, कब आप पास हुए थे और परसेंटेज ऑफ मार्क्स। उसके बाद में आपका आ जाएगा दोस्तों वर्क एक्सपीरियंस। अगर आपने कहीं पर काम किया है और किसी भी पोस्ट के लिए आपको जैसे कि ऊपर दी हुई पोस्ट पर कहीं पर एक्सपीरियंस मांग रहे हैं तो यहाँ पर आपको अपना एक्सपीरियंस की डिटेल्स देनी है। उसके बाद में यहाँ पर आपको लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स अटैच्ड, जो जो डॉक्यूमेंट आप इस फॉर्म के साथ में अटैच कर रहे हैं उनका आपके लिए यहाँ पर लिंक देना, सॉरी लिस्ट लिखना ज़रूरी है। जैसे मान लीजिए अगर आप यहाँ पर मार्कशीट देंगे अपनी टेंथ की, उसके बाद में ट्वेल्थ की मार्कशीट देंगे, उसके बाद में दोस्तों आप अपनी ग्रेजुएशन की मार्कशीट देंगे या कोई डिप्लोमा किया हुआ है तो डिप्लोमा की मार्कशीट देंगे। उसके बाद में आप अपना मूल निवास प्रमाण पत्र और जो जो डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं इसमें दोस्तों, या आप जो जो भेजेंगे उनकी आपको यहाँ पर लिस्ट बनाकर लिस्ट लिख देनी है। साफ साफ लिखा हुआ है दोस्तों लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स अटैच्ड। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी डेट डाल के और यहाँ पर आपको अपना सिग्नेचर करके इस पत, इस ये जो फॉर्म है आप जिसको फिलअप करेंगे यहाँ पर अपने फ़ोटो लगा देना दोस्तों, अफिक्स से पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, यहाँ पर अपना फ़ोटो लगा के आपको भेजना कहाँ पर है, यहाँ पर दिया हुआ है दोस्तों। देखिए आप, the candidate should forward duly filled prescribed application along with his passport size photographs, a resume photograph, photocopies of marksheet, other testimonials and the and the demand draft of Rs 500 non-refundable drawn in favor of Principal Sainik School Goalpara, payable at State Bank of India, Morani, code number 9148. Only shortest listed applications will be called for the selection process. Date will be intimated later. ठीक है, तो आपके लिए जो सैनिक स्कूल गोलपारा है दोस्तों, यहाँ पर आपके लिए अपना जो application fill up form fill up करके भेज देना है। ठीक है, कौन कौन सी पोस्ट को वैकेंसीज निकली हुई थी मैं आपको पूरा बता चुका हूँ। यहाँ पर दोस्तों आपकी सैलरी की डिटेल भी दी गई है। एक बार आपको मैं और बता देना चाहता हूँ जिससे आप लोग फिर आप लोगों के लिए कोई डाउट ना रहे। दोस्तों मैं आपको साफ-साफ ये क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये जो वैकेंसीज हैं दोस्तों वो कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे हैं। ठीक है, तो कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस का यहाँ पर दोस्तों टाइम नहीं दिया गया है कि कितना कॉन्ट्रैक्ट है आपका, मतलब कितनी साल के लिए है। हो सकता है ये काफ़ी लंबा हो, लेकिन यहाँ पर कुछ जिक्र नहीं किया गया है notification में। तो कितने साल का कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट होगा दोस्तों ये आपको जब आप फॉर्म भरेंगे आपका जो करस्पॉन्डेंस होगा स्कूल से तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।